नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्टॉक टॉक की सीरीज के अंदर में जहां पहले मैंने आपको स्टेट बैंक का एक शेयर दिया, उसके बाद मैंने आपको दिया इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस का, उसके बाद मैंने आपको दिया डीएलएफ का। सभी शेयर्स ने बहुत ही जबरदस्त परफॉर्म किया और अभी भी परफॉर्म कर रहे हैं। इसी कड़ी में एक ऐसा शेयर आपके लिए लेके आया हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसको मैं साठ रुपए से रिकमेंड कर रहा हूं और आज डेढ़ सौ रुपए का भाव हो गया एक साल के अंदर में, मतलब मोटा मोटा मोर देन 200% रिटर्न, 200% से ज्यादा की रिटर्न वो शेयर दे चुका है। बहुत ही बढ़िया कंपनी है, दिग्गज कंपनी है और शानदार रिटर्न्स की उम्मीद उससे बहुत ही ज्यादा लगाई जा रही है। ये एक ऐसा शेयर है जो आपके हमारे फ्यूचर से जुड़ा है, जिसके अंदर बहुत अच्छे फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स हैं और ये कंपनी शायद बहुत ही दिग्गज नाम है जो आपको खुश करेगी। दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको पता लगे कि ये शेयर अपने सेक्टर का दिग्गज क्यों है, बिग डैडी क्यों है, हमारे पोर्टफोलियो में शेयर का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी क्यों है, हम इसमें निवेश क्यों कर सकते हैं। अपनी एनालिसिस कीजिएगा, अपनी स्टडी कीजिएगा इसमें इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग डिसीजंस लेने से पहले। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्या हुआ। अरे लाइट कैसे चली गई? Please switch on the lights, turn on the generator यार, नहीं है। अरे पावर बैकअप ऑन करो यार, सोलर चार्जिंग ऑन करो यार, कुछ तो ऑन करो। Guys, here I'm back. Yes, you got it right. Guys, I'm talking about this stock from the power industry. जैसे आपको मालूम है पावर के बिना कुछ भी संभव नहीं है, ना ही मैन्युफैक्चरिंग संभव है, ना ही कोई भी इंडस्ट्री पावर के बिना चल सकती है। बैंकिंग हो, रियल एस्टेट हो, एविएशन हो, फार्मा हो, कुछ भी हो, सबको पावर चाहिए। You talk about any damn sector, power is the backbone of any industry, any manufacturing, any production, any products or services we are using and we would be using in our future. Power के बिना कुछ नहीं हो सकता गाइस। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला वीडियो, प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, अभी जाके लाइक कीजिए, क्योंकि आपकी लाइक हमें मोटिवेट करती है ऐसे ही वीडियोस बनाने के लिए, ऐसे ही पावर पैक्ड वीडियोस लेके आने के लिए आपके लिए हमेशा मोटिवेट होता रहूंगा आपके सिर्फ एक थम्स अप के बटन की वजह से। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही आपके लिए नई वीडियोस लेकर आता रहूं तो प्लीज नीचे जाके कमेंट सेक्शन में लिखिए कि वीडियो कैसा लगा, मेरे एफर्ट्स कैसे लगे, कोई इंप्रूवमेंट की जरूरत होगी तो लिखिएगा। हर कमेंट को पर्सनली पढ़ता हूं, पर्सनली रिप्लाई करता हूं। सोशल मीडिया टीम हायर नहीं की है मैंने जो मेरे रिप्लाईज करने वाली है। जी हां, मेरे रिप्लाईज मैं ही करता हूं, आपसे वन टू वन इंटरेक्शन मेरा ही होता है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और हम बात कर रहे हैं इस सेक्टर की दिग्गज कंपनी Tata Power की। जी हां, Tata Power, the biggest company in the power, India's largest company in power distribution. तो, तो समझते हैं कंपनी के बारे में, थोड़ा सा ओवरव्यू लेते हैं, समझने की कोशिश करेंगे कि Tata Power दिग्गज क्यों है, बाप क्यों है इस इंडस्ट्री का। स्क्रीन पर नजर बना के रखिएगा, आपके सामने बिल्कुल सभी डिटेल्स बारीकी से आएंगी दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। दोस्तों जहां हम पावर की बात करें वहीं हमारा पावर सेक्टर जुड़ा हुआ है इलेक्ट्रिक व्हीकल से बहुत जबरदस्त। Tata Power एक ऐसी कंपनी है जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए बहुत ही सॉलिड काम कर रही है, जिसकी प्रेजेंस बहुत ही जबरदस्त है और आने वाले टाइम में इसके बिना इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का सक्सेसफुल होना हिंदुस्तान में पॉसिबल नहीं है। तो बिना Tata Power के कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडिया में रूल नहीं कर सकता, सक्सेस नहीं हो सकता। The success is actually depending on Tata Power. Next gen power solutions के अंदर में ईवी चार्जिंग स्टेशन से प्रोवाइड कर रहा है, होम ऑटोमेशन ये प्रोवाइड कर रहा है। आगे डिटेल्स में इसको देखने की कोशिश करेंगे।
रिन्यूएबल्स में अगर देखा है तो पावर जनरेशन के साथ साथ में ईपीसी और ऑपरेशंस एंड मैनेजमेंट का बहुत तगड़ा काम करती है, बहुत ही बड़ा काम करती है Tata Power. Tata Power को फायदा मिल रहा है सरकार के पावर के ऊपर फोकस, जो बीते सालों में बहुत ज्यादा फोकस नहीं था पावर के ऊपर में, एक ऐसा पिटा हुआ सेक्टर था जहां पे किसी की नजरें नहीं थी। पर दोस्तों एक साल से ऊपर हुआ जब से मैं कह रहा हूं कि पावर और इंफ्रा चलने वाला है, पावर इंफ्रा चलने वाला है। जो मेरे चैनल पर जुड़े हैं उनको पावर और इंफ्रा में से बहुत अच्छे शेयर्स चूज करने को मिले होंगे, बहुत अच्छा उन्होंने पैसा बनाया होगा, तो आप भी चैनल के साथ जुड़े रहिए। दोस्तों कंपनी को फायदा कब से हुआ? पहला फायदा हुआ सरकार की पॉलिसी से, जो पावर के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस है। दूसरा फायदा हुआ है नए चेयरमैन मिस्टर एन चंद्रा की वजह से, जो बहुत ही डायनेमिक पर्सनैलिटी है। उन्होंने टाटा मोटर के अलावा टाटा ग्रुप की बाकी कंपनीज जो वीक थी, जिनके ऊपर में इकोनॉमी डिपेंड कर सकती है, जिनका जो प्रोडक्ट सर्विसेज सेगमेंट है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, उनके ऊपर फोकस किया है, जिसमें से Tata Power is the biggest one and the largest company which Tata group is owning. दोस्तों एन चंद्रा जो नए चेयरमैन है उनका बड़ा जबरदस्त फोकस है ईवी व्हीकल्स के ऊपर में, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर है, जिसके ऊपर Tata Power बहुत तगड़ा काम कर रही है। और अगर सड़क के ऊपर देखा जाए तो आज सबसे अफोर्डेबल इलेक्ट्रिक कार्स कौन बना रहा है? टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के पीछे भी जो टाइप है पावर जनरेशन का, जो ईवी को सप्लाई करने का है, वो Tata Power का ही है। Tata Power is the backbone behind the Tata Motors also. देखते हैं ग्रोथ एक्सपेक्टेशंस क्या है इस सेक्टर की, Tata Power के लिए क्या ग्रोथ के रास्ते तय हो सकते हैं। एक सर्वे के मुताबिक जो ईवी चार्जिंग स्टेशंस का जो बिजनेस है वो 30 बिलियन यूएस डॉलर्स तक जा सकता है 2027 तक, मतलब 2020 से लेके 2027 तक ये सेक्टर 40% की कैगर से ग्रो कर सकता है आने वाले सात साल के अंदर में। तो आप सोच सकते हैं क्या जबरदस्त ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज इसके अंदर हैं। तो सर Tata Power लीडर है किस किस सेगमेंट के अंदर में आपके सामने देखिए, पब्लिक चार्जिंग के अंदर में, कैप्टिव चार्जिंग में, होम चार्जिंग में, वर्क प्लेस चार्जिंग में। मतलब अगर आप ऑफिस में जाएंगे तो आप चार्जिंग स्टेशन पर Tata Power लगा रहा है, अगर घरों में अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चार्ज करना है, अपनी सोसाइटीज में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चार्ज करना है, तो भी आपके लिए Tata Power काम कर रही है, होम ऑटोमेशन कर रही है, सारे काम जबरदस्त तरीके से किए जा रहे हैं। प्रेजेंट प्रेजेंस के Tata Power की बात की जाए तो 92 सिटीज में इसका ऑलरेडी प्रेजेंस है, 600 से ज्यादा चार्जिंग स्टेशन ऑलरेडी कंपनी एस्टेब्लिश कर चुकी है और आने वाले टाइम में बहुत जबरदस्त तरीके से ग्रो करने वाली है। तो रिसेंट टाइप्स पे एक नजर डाल लेते हैं। हाल ही में एचपीसीएल के पेट्रोल पंप्स के साथ में टाइप हुआ है, जहां जहां जैसे आपने सीएनजी को देखा था, हर पेट्रोल पंप के ऊपर सीएनजी एस्टेब्लिश हुई थी, वैसे ही Tata Power के चार्जिंग स्टेशंस एचपीसीएल के सभी पेट्रोल पंप्स पे देखे जाने वाले हैं, जो हिंदुस्तान में बहुत ही बड़े स्केल पे काम करते हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल मेकर्स जैसे MG Motor India, Jaguar and Land Rover India, Tata Motors के जो चार्जिंग इक्विपमेंट्स हैं, जो चार्जिंग एसेसरीज हैं, कंप्लीट सेटअप कंप्लीट सेटअप का जो टाइप है वो Tata Power के पास में है। साथ ही साथ सेंट्रल रेलवे मुंबई के जो स्टेशंस के ऊपर में चार्जिंग पॉइंट्स रहने वाले हैं, उसका कॉन्ट्रैक्ट भी हाल फिलहाल में Tata Power ने साइन किया है। चलिए नजर डालते हैं होम ऑटोमेशन के ऊपर में। होम ऑटोमेशन में सोलर रूफटॉप और सोलर पंप्स का अगर बात बिजनेस को बात किया है तो 4x और 8x की ग्रोथ की है एफ आई 21-22 में, बहुत ही जबरदस्त ग्रोथ देखी गई है Tata Power के अंदर में। Company has recorded highest order book of 434 crore as per the quarter. The total order book size is more than 72 crores as of June 2021, which is very very exciting. चलिए बात करते हैं Tata Power के ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के ऊपर में। हाल फिलहाल कंपनी ने 51% स्टेक हासिल किया नॉर्दर्न उड़ीसा डिस्ट्रीब्यूशन लिमिटेड में, जिसके बाद कंपनी का जो कस्टमर बेस है वो बढ़ के हो गया है 12.1 मिलियन।
Which is very very exciting, very very huge. चलिए कंपनी के फंडामेंटल्स में नजर डालते हैं। कंपनी का मार्केट कैप है 45,000 करोड़ का। हाई लो अगर देखा है तो इस साल का हाई रहा 145 का और लो रहा 50 रुपीस का। कंपनी का स्टॉक का पी अगर देखा है 32 का पी है, इंडस्ट्री का पी 35 है। मतलब अगर देखा जाए तो इंडस्ट्री के पी से कंपनी थोड़ा सस्ता मिल रही है, थोड़ा सा एक्साइटिंग मिल रही है। कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग को देखा है तो 47% के आसपास में, डीआईएस होल्ड करते हैं 17%, एफआईएस की भी अच्छा खासा स्टेक है which is 11% and public is holding around 25%। ROE देखा जाए तो थोड़ा सा सिग्निफिकेंट है, आरओई सिर्फ 2% का है, आरओसीई 7% का है। कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 20% है विच इज क्वाइट लो अगर देखा जाए तो अदानी पावर का देखा जाए जहां 80% के आसपास का उसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। But Tata Power is increasing, Tata Power is revamping, अगर अपने आप को रिस्ट्रक्चर कर रहा है बहुत जबरदस्त तरीके से अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करने लग रहा है। चलिए देखते हैं नजर इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर में, फाइनेंशियल्स क्या कहते हैं। सेल्स ग्रोथ अगर पिछले तीन साल की देखी है तो सात परसेंट के आसपास रही है और पिछले तीन साल के प्रॉफिट ग्रोथ को देखा जाए तो which is very exciting now nine point four three percent और पिछले पांच साल का that is two thirty five percent which is very very nice. Company के फाइनेंशियल्स इंप्रूव हुए हैं, पिछले पांच साल में दस हजार करोड़ का डेट कंपनी ने खत्म किया है और कंपनी के प्लान्स हैं आने वाले पांच साल में और पांच हजार करोड़ के डेट को खत्म करने के लिए, जिसके लिए कंपनी अपने जो नॉन प्रॉफिटेबल कन्वेंशनल एसेट्स थे उनको बेचने में लगी है और जो पैसा है उसको अच्छे से कैपिटलाइज कर रही है। कंपनी में ग्रोथ के लिए, कंपनी को एक्सपैंड करने के लिए उस पैसे का सही तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है। एन चंद्रा यहाँ पे बहुत ही जबरदस्त भूमिका निभा रहे हैं अपनी कंपनी को ग्रो कराने के लिए, अपनी कंपनी को लाइमलाइट में लेकर आने के लिए, कंपनी को घर घर तक पहुंचाने के लिए। दोस्तों कंपनी का फ्री कैश फ्लो भी बहुत जबरदस्त तरीके से इंक्रीज हुआ है, जहां दो हज़ार उन्नीस फाइनेंशियल ईयर में कंपनी का नेगेटिव कैश फ्लो था तीन हजार करोड़ के आसपास में, वहीं दो हज़ार इक्कीस के आसपास आते आते पॉजिटिव कैश फ्लो हुआ है दो हज़ार करोड़ से ऊपर में, which is very good, which is very nice. Company के पास अगर फ्री कैश फ्लो पॉजिटिव हो रहा है तो इसका मतलब यह है कंपनी कैश इंक्रीज, कैश जनरेट कर रही है, कंपनी उस कैश को इस्तेमाल कर सकती है एक्सपेंशन के लिए, कैपिटलाइजेशन करने के लिए, वर्क एक्सपेंशन करने के लिए। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो होना बहुत ही अच्छा साइन है। कंपनी के फ्यूचर प्लान्स में नजर डालते हैं। देखिए रिन्यूएबल में कंपनी मार्केट शेयर को बढ़ाना चाहती है साठ परसेंट से ज्यादा, कन्वेंशनल में अड़तालीस परसेंट से ज्यादा उस स्टेक को बढ़ाना चाहती है। रिन्यूएबल्स में कंपनी दो हज़ार पच्चीस तक जो अपना प्रोडक्शन प्लान है वो मोर देन पच्चीस गीगावाट्स का करना चाहती है, which is very exciting. Conventional की बात किया तो अड़तालीस परसेंट से ज्यादा का मार्केट शेयर कंपनी अचीव करना चाहती है दो हज़ार पच्चीस तक। Tata Power is the largest power generation and supplier in the country and which is serving more than twelve million customers country wide. चलिए देखते हैं ऐसे कौन से कंक्लूडिंग बेसिस हो सकते हैं जिसके बेस पे हम Tata Power में निवेश करेंगे, सोच सकते हैं। फाइनल ऑब्जर्वेशन हमारी क्या है? फाइनल ऑब्जर्वेशन देखते हैं कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्म कर रही है, डेट कंपनी ने कम किया है, अपने कन्वेंशनल नॉन प्रॉफिटेबल एसेट्स को कंपनी बेच रही है, पैसा खड़ा कर रही है, तो फ्री कैश फ्लो बढ़ रहा है, which is very very fundamentally approved and fundamentally very exciting. If you see the company is actually focusing on green energy, which is the need of the future. Green energy ही चारों तरफ होने वाली है गाइस। अगर आपको अभी नहीं लग रहा तो आप लेट हो जाएंगे, समझ लीजिए आने वाले फ्यूचर ग्रीन का ही होने वाला है। कंपनी ने लॉसेस को रिडक्शन किया और सबसे बड़ी बात कंपनी का जो लॉस मेकिंग एंटिटी थी which is which was Mundra port, Mundra port भी अब प्रॉफिट में आने लग गया है, वहां भी नंबर्स अच्छे दिखाई दे रहे हैं। कंपनी डेट रिडक्शन करने के लिए फंड रेज करने की तैयारी कर रही है और बहुत अच्छे प्लान्स है कंपनी के पास में। अगर वो सब प्लान्स अप्रूव हो जाते हैं तो आप देखेंगे Tata Power can become a multi bagger in coming days. So मेरी स्ट्रैटेजी क्या रहने वाली Tata Power को लेकर? मेरी स्ट्रैटेजी रहने वाली है बाय ऑन डिप्स की। अगर कोई भी करेक्शन मार्केट में आती है तो Tata Power को मैं एक्युमुलेट करना स्टार्ट करूंगा किसी भी प्राइस के ऊपर में, क्योंकि इंडिया की सबसे बड़ी कंपनीज में से एक अगर Tata Power है, और टाटा जिसका नाम ही इतना बड़ा है, जिसका नमक खाते आए हैं, जिसकी इलेक्ट्रिक कार चलाने वाले हैं, जिसकी टाटा मोटर्स की कार चलाने वाले हैं, जिस ग्रुप के साथ हम जुड़े हुए हैं, जो देश का सबसे ईमानदार ग्रुप हम हमें कहा जाता है, जो हमारे इमोशन से जुड़ा हुआ है, हम कहते हैं सब कुछ Tata Power होना चाहिए। Tata is truly truly Indian company. तो if that company is increasing, if that company is focusing on growth, I think we should believe on that, we should trust on Tata company as a whole. So I, with this note I would like to say thank you all for watching this video. दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक प्रेस कर दीजिए, अगर अभी तक नहीं किया तो, because this will motivate me for making another video. बहुत मेहनत लगती है, डेटा इकट्ठा करना पड़ता है, वीडियो शूट करना पड़ता है, बहुत सारे रीटेक्स करने पड़ते हैं कभी कभी, ये सारी मेहनत आप ही के लिए की जाती है। सो जितने भी यूट्यूबर्स के आप वीडियो देखते हैं गाइस, उनकी वीडियोस को लाइक कर दिया कीजिए। अभी आप मेरी देख रहे हैं तो it is time to like my videos. Thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद।